Hello everyone, welcome back to my channel. Today we are going to make pulao. Pulao बनाने के लिए एक कुकर को अच्छे से गर्म कर लेंगे और इसमें तीन से चार करछी हम कुकिंग ऑयल डाल लेंगे। आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हो। एक बड़ा चम्मच जीरा, एक छोटी इलायची, तीन लौंग और आधा इंच दालचीनी को कूट के डाला है। एक तेज पत्ता तोड़ के या फिर आप साबुत डाल सकते हो। चार से पाँच लहसुन की कलियाँ और एक इंच अदरक को मैंने कद्दूकस किया हुआ है, ये भी डाल देंगे इसमें। एक मिनट के लिए इसे अच्छे से कुक कर लिया है। डेढ़ कप सोयाबीन को मैंने पंद्रह मिनट के लिए भिगो के रख दिया था, ये भी इसमें डाल देंगे। इसका पानी अच्छे से निकाल के डालें। कलर चेंज होने तक इसे स्टर फ्राई कर लेंगे। अब इसमें दो बड़े प्याज, एक कप मटर, दो मीडियम साइज़ के आलू, इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें अच्छे से वॉश करके चावल डाल लेंगे। यहाँ पे मैंने एक ग्लास चावल लिए है और इसमें डेढ़ ग्लास पानी डाला है। इसे भी एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डेढ़ चम्मच नमक डाल लेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो। एक छोटा चम्मच हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मसाले को चावल में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हाई फ्लेम पे इसका ढक्कन लगा के इसे दो सीटियाँ लगवाएँगे। हमारे पुलाव बनके बिल्कुल रेडी है। आप इसे रायता, चटनी या फिर जिसके साथ भी आप इसे खाना पसंद करें सर्व करें, बनाएँ और एंजॉय करें। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो please do like, share and subscribe.